जिस तरीके से यह गेम हुआ है हम अभी वह किसी तरीके से अभी भी हम अब्सवॉर कर रहे हैं अभी वह हम समझ पा रहें कि 501 रनों से जीत दर जोई है अभी भी हम इसको अब्सवर करें तो अगर कोई भुल्चूक हो जाए चाणवे को 57 कह तो अब बड़ा अच्छा दिन ह भारत में बैतरीन जीत दज करी है, एक एक चीज की बात करेंगे, लेकिन पहले एक नज़र डाल लेते हैं, उस बैटिंग कार्ट पर इंग्लेंड के, जब वो आये इस सेशन में, जहीर ने पिछले सेशन में भी कहा था कि जो रूट बड़ा विकेट होंगे, लाइट भी एक लेकिन जो रूट को तो बड़ा विकेट निकाला, उसके बाद एक लगा जड़ी सी लग गई है, लेकिन फिर जॉस बटलर ने बहुत अच्छी बल्ले बाजी करी, बहुत देर तक टिके रहे हैं, उनके साथ ऑली रॉबिंसन, लेकिन जब आपका पेस अटैक ऐसा हो, जिस तरीके से, जिस तरीके से ये इस तीन, इस पेस यूनिट में काम करा है, एक दूसरे को कॉम्पलिमेंट करा है, लूज डिलिवरी कहीं भी नहीं, कोई भी जो आपने पिछले सेशन में गादा, दबाव नहीं छूटने दिया, कहीं भी. जी बिल्कुल तरह है, क्योंकि ये तो आपने दिखा दिया, इंग्लेंड का बैटिंग कार्ड, अगर आप भारती एक गेंद बाजी के उपर नजरे डालो ना, तो अब आपको पता चलेगा, कि आज का दिन, भारत के लिए गेंद बाजों के दुष्टिकों से कितना अगर आप देखोगे ना, तो आप ये नहीं कह सकते के सिर्फ एक ही गेंद बाज लेगे, सिराज ने चार विक्टे लिए, भुम्रा ने क्रूशल स्टेजिस पे आपने का कि रूट की विकट कितनी एहमियत रखती है, ये सभी को पता है, तो रूट का विकट टी टाइम के बराबर बाद में मिलना उस टाइमिंग का भी बहुत ही जादा मैं समझता हूँ, तो सिराज की गेनवाजी शामी का वो विकट जो स्टार्ट में उन्होंने लिया, इशांत ने जिस तरीके से दबदबा बनाए रखा, जिस तरीके से उनकी गेंद स्विंग हो रही थी और जिस तरीके की लेंग्ट उन्होंने पहले इनिंग के विकरीत यहापे जो अज्जस्मेंट किया लेंग्ट का वो भी बहुत बढ़िया कंडिशन्स जरूर आज और कास थे तो उसका भी भारत को जरूर फायदा हुआ, लेकिन जिस स्टेज से भारत ने वापसी किये गेम मे कहीं पे भी, मतलब इंग्लेंड जब पीछे देख रहा होगा ना इस गेम पे तो वो सोच रहे होगे, वो सुबह का एक गंटा जो था ना साड़े ग्यारा से साड़े बारा तक का आज का, वो बिलकुल बिलकुल भारी पढ़ गया, क्योंकि वहाँ से चीजे जो घूमी है, तो इंग्लेंड के बस में भी नहीं आपाई, तब तक कहा जा रहा था कि इंग्लेंड इस गेम में फैवरिट्स लग रहे हो सकता हूँ, आज का मैच जीच जाएंगे, ये टेस्ट मैच जीच जाएंगे और जो अंत में जो हमने देखा है, वो बिलकुल बिलकुल भारी तो तो ये मतलब उस नजरीय से मैं समझता हूँ एक great test match to watch और अगर हमें इतना मज़ा आया देखने में तो जो जिन लोगों ने मेहनत की है वहाँ पर मैदान में जो गैरा किलाडी जो ड्रिंक्स लेके बार-बार भाग रहे थे वो भी intensity पूरा एक बारतिया खेमा जितनी मेहनत क जो फक्र जितना मैसूस कर रहे होगे उसकी कोई सीमा नहीं